हेलो दोस्तों, मैं Bishan Dutt tips only win से। आज हम बात करेंगे chennai derby की। 15 जनवरी की रेस है और पहली रेस एक बज के तीस मिनट में है, आखिरी रेस पाँच बज के पंद्रह मिनट में है। और आ जाते हैं यार पहली रेस में। और पहली रेस 1200 मीटर क्लास 4 की है। यहाँ पे जो मैं पिक लेके चलूँगा, 4 नंबर विजया पी साई कुमार, दीपेश नायडू जी का घोड़ा है, डॉक्टर राम एस श्रॉफ। और लास्ट टाइम लैम हुआ था घोड़ा यार। और कुछ घोड़े मैं हमेशा डिस्कस करता हूँ कि बाद में समझ आते हैं कि हुआ क्या, घोड़ा क्यों पीछे रह गया। खैर उस दिन भी आ, मैं सरप्राइज था कि घोड़े की परफॉर्मेंस को लेके घोड़ा आउट हो गया था। और आज अब देखने को मिल रहा है कि लास्ट टाइम जो इंसिडेंट हुआ था, लैम हुआ था घोड़ा, और उससे पहले क्लास 3 भागा हुआ है और 1200 मीटर नेक से जीता हुआ है, सीधा क्लास 3 उतारा था। तो अब क्लास 4 भगा रहे हैं कहीं ना कहीं पे। अब स्टेप वाइज उम्मीद करते हैं यहाँ पे क्लास 4 में बेटर रन देखने को मिले, पोटेंशियल है। और दूसरा घोड़ा इसी रेस में पिक लेके चलूंगा, 1 नंबर आंगवाई। और लास्ट टाइम क्लास 3 में लॉन्ग नेक से चौथा हुआ था टर्फ मेलेडी के साथ में, उससे पहले टर्फ मेलेडी के साथ में गुड सेकंड हुआ है। तो यहाँ पे यार क्लास फिर मतलब क्लास 3 से फिर क्लास 4 भेज रहे हैं, मतलब भगा रहे हैं घोड़े को। और सी उमेश बैठा हुआ है, उम्मीद करते हैं टॉप वेट में एक बेटर रन देखने को मिले। वेट का थोड़ा सा वो दिख रहा है बस, अदरवाइज चांस बनता है। Second race the Usha stud million है, 1400 मीटर की रेस है, 3 ईयर ओल्ड की, 4 घोड़े हैं और 4 घोड़ों में मैं सिंगल पिक लेके चलूंगा। 1 नंबर एल्फिन नाइट, मल्टीट्यूड का बच्चा है, डी बैराम जी का घोड़ा, P Trevor. Last run S Antony Raj के नीचे बहुत बढ़िया था यार, रन फॉर द स्टार के साथ में। और उम्मीद करते हैं एक और बेटर रन देखने को मिले, ट्रेवर के नीचे घोड़ा जीते यार। थर्ड रेस में आ जाते हैं। थर्ड रेस 2000 मीटर क्लास 4 की है और ये रेस यार मैं स्किप लेके चलूंगा। घोड़े बहुत हैं यहाँ पे, रोलिंग स्टार है, लास्ट टाइम अभी 1400 जीता है, बट अभी 600 मीटर एक्स्ट्रा जाना है। डीएलएडी ये बिल्कुल यार बोर्ड में बनता है, बट 1-2 की बैट है तो तीसरा हो गया फिर बाहर। मास्टरपीस सरप्राइज कर सकता है। वॉल्फ क्रेक ये घोड़ा यार मुझे ज़्यादा समझ आ रहा है जेम्स जी का, बट स्लो निकल रहा है ये हर बारी और पीछे से आता है घोड़ा। तो ग्रेस है विजय सिंह जी का, तो ये मतलब 5 घोड़े यहाँ पे ज़्यादा ही दिख रहे हैं, 4 घोड़े मुझे तो। और 1-2 की बैठक अगर शायद 1-2-3 की होती तो मैं ज़रूर इनमें से एक घोड़ा पिक करता, बट मुझे लगता है यार ये इसकी करनी बेटर रहेगी, आप लोग भी बैठ के देखें। और चौथी रेस, चौथी रेस यहाँ पे 1200 मीटर की है, क्लास टू की। यहाँ पे हम घोड़ों की ज़रूर बात करेंगे यार। आ, बाकी स्किप इस रेस को भी लेके चलूँगा। एक नंबर गोल्डन मरीना अलाउंस कोसी कुमार के वेट का एडवांटेज बिल्कुल होना चाहिए। प्राइजलेस रूलर अपसेट कर सकता है। Wind symbol last time good third हुआ है पेनिसे के साथ में, बहुत बढ़िया रन था, जीतने के चांस बिल्कुल बनते हैं। और इंग्लिश बे वाई एस श्रीनाथ के नीचे यार ये बेंगलोर से घोड़ा आ रहा है, हार्ड राइडिंग मांगता है ये, और वाई एस श्रीनाथ के नीचे बिल्कुल चांस पे आप इसे ले सकते हैं। और गट्सी यहाँ पे यार ये घोड़ा कंटिन्यू बैक टू बैक जीत रहा है, बट यहाँ पे फील्ड बहुत टाइट लग रही है और 1200 मीटर की रेस ऊपर नीचे हमेशा होती है। देखते हैं क्लास टू में, क्लास थ्री से क्लास टू भगा रहे हैं, देखते हैं कैसा रन देता है घोड़ा। और रेस फॉर द स्टार भी आप अपसेट कंसिडर कर सकते हैं, लास्ट टाइम पे नौ से चौथा हुआ था। तो ओवरऑल यार 1200 मीटर की रेस है, मुझे स्किप कर देनी ज़्यादा बेटर लग रही है, तो मैं स्किप ही लेके चलूँगा। उसके बाद आ जाते हैं पांचवी रेस में, 1400 मीटर की रेस है और the legend sir doctor M A M Ramaswamy memorial trophy grade three की रेस है। और टॉप हॉर्सेज ऑन फील्ड में अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे घोड़े यार आ, दो नंबर है सैमरॉक, बहुत जिसे कहते हैं यार बहुत बढ़िया फॉर्म में है घोड़ा, शायद डर्बी कंटेंडर हो सकता था बट बट सतीश नायडू जी का ऑलरेडी एक डर्बी में मेन कंटेंडर है, तो है ना, ये बहुत ऊपर की रेटिंग में भाग रहा है घोड़ा यार। खैर इंपीरियल ब्लू है, लास्ट टाइम फेवरेट था, सरप्राइज कर सकता है यहाँ पे। बेंगलोर लास्ट टाइम क्या हुआ इंसिडेंट तो कुछ है नहीं सीज करीजिए इसके साथ में। उसके बाद पाँच नंबर है द सोवर्जन ओ आर बी, ये घोड़ा यार एस एस तल्लाई जी और पता नहीं उससे पहले किसी और के पास था, काफ़ी ट्रेनरशिप चेंज हो गई है यहाँ पे। फाइनल एंट्री दी जा रही है यार घोड़े को, ये मेरे लिए ट्रेनर का कॉन्फिडेंस है या उन्होंने कुछ देखा है इस पे, अब ये देखना पड़ेगा रिजल्ट के बाद। तो फाइनल एंट्री है घोड़े की, प्लेस आप कंसिडर कर सकते हैं इसकी। यूकैन बहुत बढ़िया रन जा रहे हैं यार घोड़े के डिविलियर्स के साथ में गुड सेकंड और अभी सेंटोरिनो के साथ में गुड सेकंड। कुछ इंसिडेंट हुआ था, suraj narredu बैठा हुआ था, ड्राइवर बैठा दिया है यहाँ पे और ये घोड़ा यार बिल्कुल कंटेंडर है इसमें। और जी शशिकांत जी का मेरे ख्याल से टॉप घोड़ा कह सकते हैं असु मोरोको, और एक उनका ट्रुथ भी है, बट ये घोड़ा यार यहाँ पे बिल्कुल नज़र बनाए रखना, लोअर वेट पी साई कुमार के नीचे बिल्कुल चांस यहाँ पे है ना। और पिक मैं जो लेके चलूँगा दो नंबर सैमरॉक suraj narredu और छः नंबर यू कैन पी ट्रेवर।
और उसके बाद आ जाते हैं दोस्तों छठी रेस में। छठी रेस यहाँ पे 1600 मीटर की है, क्लास थ्री की। और यहाँ पे जो मैं पिक लेके चलूँगा छः नंबर फेराजॉन एलेक्स रोजारियो पोटेंशियल है इकसठ किलो में यार, बहुत बढ़िया रन कह सकते हैं एयरक्राफ्ट के साथ में। काफ़ी लेट आया, चार्ज हुआ घोड़ा और लास्ट मोमेंट में मतलब काफ़ी क्लोज फिनिश दिया एयरक्राफ्ट के साथ में। और दूसरा घोड़ा यहाँ पे इस बार ही यार वेट का एडवांटेज रहना चाहिए फेराजॉन को। एलेक्स रोजारियो साढ़े बावन किलो में जाना है, घोड़ा जिस हिसाब से भाग रहा है मुझे लगता है ये बिल्कुल बनता है यहाँ पे। और दूसरा घोड़ा इसी रेस में पिक लेके चलूंगा, दो नंबर ब्रूस एलमाइटी फराज अरशद जी का घोड़ा है वाई एस सी नाथ के नीचे, ये भी नॉक कर रहा है यार। और एक बार बासठ किलो में अक्षय कुमार के नीचे बहुत इंप्रेसिव विक्ट्री थी और उससे पहले अक्षय कुमार के नीचे एमा को बीट किया था, वो भी सोलह सौ में। तो सूटेबल डिस्टेंस है बिल्कुल यार, ये घोड़ा बनता है यहाँ पे। और बाकी एक दो घोड़ों की और बात करनी पड़ेगी यहाँ पे। स्टार कोवा है पी ड्राइवर के नीचे, अपसेट और सी ब्लस स्लो निकल रहा है। और सबसे जो मतलब इन दोनों घोड़ों के बीच में जो मेन दिख रहा है मुझे छह नंबर फेराजोन और ब्रूस एलमाइटी के बीच में, सायरा डेला प्लाटा पैसी साहब के पास घोड़ा था और पेडिग्री काफ़ी मतलब रही उस पे कि भाई घोड़ा अब आएगा अब आएगा। कुछ रन अच्छे भी हैं, किंग्स रैंसम के साथ में चौथा हुआ था, काफ़ी क्लोज था। और उसके बाद तीन रुपए का भाव रहा गोल्डन नील के साथ में और चार्ली के साथ में काफ़ी क्लोज फिनिश है नीरा रावल के नीचे। बहुत टाइट फील्ड थी चार्ली वाली और नीरा रावल के नीचे ऑनर के साथ में कनेक्शन देखने को मिल रहा है, बट काफ़ी टाइम बाद घोड़ा भाग रहा है, थोड़ा सा गैप ज़्यादा दिख रहा है, मतलब नौ दस महीने के बाद में। तो ये घोड़ा यार बिल्कुल यहाँ पे नज़र जरूर बनाए रखना। और रेटिंग अगर मैं बात करता हूँ तो इकसठ से छियालीस जा रही है, माइनस जा रहा है। तो ये बिल्कुल यहाँ पे अगर चार पाँच रुपये छः रुपये के भाव में होता है तो सरप्राइज करेगा यार ये घोड़ा। बाकी जो टॉप मुझे दिख रहे हैं छः नंबर कनेक्शन के हिसाब से और दो नंबर ब्रूस एलमाइटी। उसके बाद सीधा आ जाते हैं डर्बी में और the South India Derby stake grade one की रेस है। एक नंबर विडॉन है, एलाक्वेंट मिस समिता मेहरा जी का है और फिरोज एम खान। और अगर ये इस घोड़े पे अगर ये घोड़ा भागता तो जहाँ तक मेरा ख्याल है इस घोड़े पे वाई एस श्रीनाथ ने बैठना था। मतलब ये मेरी यार मुझे ऐसा लगता है कि अगर ये घोड़ा भागता तो शायद वाई एस श्रीनाथ इस घोड़े के लिए ट्रेनर और ऑनर की फैंसी रहती। और खैर दो नंबर गोल्डन वॉरियर, यहाँ पे ना यार पेडिग्री मैं चौबीस सौ के हिसाब से स्पीकिंग ऑफ विच, और ये ये पेडिग्री मुझे हमेशा डिस्टेंस के हिसाब से मतलब प्रूफ किया है इस पेडिग्री ने, मतलब हमेशा इनके घोड़े जीते हैं। तो गोल्डन वॉरियर भी स्पीकिंग ऑफ विच का बच्चा है, स्टार हार्मनी लास्ट टाइम सोलह सौ जीता है, उससे पहले लैम हुआ था, तो बिल्कुल ये यहाँ पे यार सरप्राइज कर सकता है। ग्रैंड पर लास्ट टाइम गुड सेकंड हुआ है स्प्लेंडिडो के साथ में डिस्टेंस में, चार सौ मीटर एक्स्ट्रा जाना है, बिल्कुल चांस बनता है नीरव रावल के नीचे सरप्राइज के लिए। चार नंबर knotty charmer, नो डाउट यार बहुत इम्प्रेसिव जिसे कहते हैं, बहुत इम्प्रेसिव रन है। लास्ट टाइम छत्तीस चौदह की टाइमिंग करी है, विप लॉस हुई है, उसके बाद भी घोड़ा चार लेंथों से जीता है। अमेजिंग यार। उससे पहले touch of grey के साथ में काफ़ी क्लोज फिनिश दिया था, बीटी करने आ गया था एस एंटनी राज के नीचे। तो विवेक जी के लिए बहुत बढ़िया चांस है यार, ये डर्बी कंटेंडर है, फाइनल एंट्री है, देखते हैं। पहली बार चौबीस सौ जा रहा है, पेडिग्री का अभी मैं कुछ कह नहीं सकता, बट चांस बिल्कुल बनता है। और पाँच नंबर लियोनेल, ये भी पेडिग्री मल्टी डायमेंशनल, तो सरप्राइज में आप देख सकते हैं। मैग्नस, ये स्पीकिंग ऑफ विच का बच्चा है, स्टार निजिस्की और फराज अरसद, वाई एस सी नाथ। और अगर आप देखेंगे ये घोड़ा वाई एस सी नाथ के नीचे जब जब भागा है तब तब घोड़े ने परफॉर्म किया है। दो बारी चीकू नहीं जीता है इस घोड़े को यार, एक बार एक बावन की टाइमिंग करी है, बहुत बढ़िया टाइमिंग है एक बावन की अट्ठारह सौ में, और एक बार सोलह सौ जीता है एक अड़तीस की टाइमिंग करके। तो touch of grey के साथ में ऑलरेडी भागा हुआ घोड़ा है, चौथा लगा हुआ है, तो अपसेट के लिए बिल्कुल यार मतलब निगलेक्ट नहीं कर सकते। सात नंबर मल्टी ग्राउंड, ये भी मल्टी डायमेंशनल और अपसेट आप इसको भी। ruling Dynasty, मतलब अभी तक अगर मैं सात घोड़ों में ऊपर बात करूं तो एक मैग्नस है और उसके बाद दूसरा घोड़ा यहाँ पे ruling Dynasty. कुछ इक्विपमेंट चेंज हो रहे हैं, ब्लैंकर ऑन कर रहे हैं इस घोड़े के। और ये घोड़ा यार डर्बी में अगर आप बात करें touch of grey के साथ में इंटरफेरेंस हुआ था और गुड सेकंड लगा था, अक्षय कुमार ने राइड किया था मैसूर में, तो इस पे जरूर नज़र बनाए रखना यार। एंटनी राज के नीचे घोड़ा फ्लूक है तो है ना, इस पे जरूर नज़र बनाए रखना। नौ नंबर साइगोन इमरान चिश्ती के नीचे अपसेट आप देख सकते हैं इसको। स्पीकिंग ऑफ विच का बच्चा है, दो हज़ार मीटर अभी जीता है, डर्बी touch of grey के साथ में ऑलरेडी भागा हुआ है। दस नंबर स्ट्राविंस्की सी उमेश अपसेट आप देख सकते हैं इसको, स्प्लेंडिडो के साथ में फेवरेट था, थर्ड लगा है, ये भी touch of grey. तो अगर ओवरऑल बात करूं तो touch of grey ने सभी को बीट किया हुआ है और दो हज़ार मीटर काफ़ी इंप्रेसिव जीता हुआ है। चार सौ मीटर अगर देखा जाए तो एक्स्ट्रा जाना है और बिल्कुल यार बुक के हिसाब से डे बेस्ट दे रहे हैं, कंटेंडर है, जीतना चाहिए। बाकी।
देखते हैं। और पिक मैं फाइट दोबारा उन्हीं दो घोड़ों में लेके चलूंगा जो बिल्कुल जिसे कहते हैं ना फॉर्म में भाग रहे हैं। ग्यारह number touch of grey suraj narredu और दूसरा घोड़ा यहाँ पे फाइनल एंट्री जो लेके चल रहा है चार नंबर knotty charmer विवेक जी, बहुत बढ़िया फॉर्म में है घोड़ा भी यार। तो इन्हीं दोनों में फाइट लेके चलूंगा। बाकी जो इस रेस में अगर मतलब दो कंटेंडर और मैं अगर लेके चलूं तो ruling Dynasty और मैग्नस में नज़र जरूर बनाए रखें यार आप। उसके बाद आठवीं रेस, आठवीं रेस में आ जाते हैं। 1200 मीटर क्लास टू की रेस है, सिंगल हॉर्स पिक लेके चलूंगा। नौ number dedicate P S Kaviraj last time hang out हुआ है और गैलेक्टिकल के साथ में यहाँ पे पी एस कविराज लोअर वेट में बिल्कुल चांस बनता है और उम्मीद करते हैं इस बार एक बेटर रन देखने को मिले।
उम्मीद करते हैं यहाँ पे ये घोड़ा जीते और आप सभी को चेन्नई के लिए बेस्ट ऑफ लक और ऑल द बेस्ट मेरे भाइयों। इसके बाद मिलते हैं आप सभी से हैदराबाद की रेसों में। ठीक है दोस्तों, बाय, टेक केयर मेरे भाइयों, बाय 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 बाय।